हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं क्लास टेंथ की maths से एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर 4 है। तो इस video में मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप video को साथ-साथ देखते भी रहिए और लिखते भी रहिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे find two consecutive positive integers sum of whose squares is 365। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको ये जानना जरूरी है कंसेक्यूटिव इंटीजर्स क्या होते हैं। तो देखो, जो कंसेक्यूटिव इंटीजर्स होंगे, ठीक है, वो होते हैं x, x plus one, x plus two, x minus one, x minus two, dash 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 dash. मतलब देखो, यहां से आपके जो हैं वो पॉजिटिव कंसेक्यूटिव इंटीजर्स हैं और यहां से आपके नेगेटिव कंसेक्यूटिव इंटीजर्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमसे इस क्वेश्चन में बोला गया है कि टू कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर लेना है, तो नेगेटिव तो हमें लेना ही नहीं है, तो इसका कोई काम नहीं है। अब चाहे आप इन दोनों को ले लीजिए, चाहे आप इन दोनों को ले लीजिए। तो मैं सबसे पहले इन दोनों को लूंगा और इसको रखूंगा। Solution, let two consecutive positive integers are x and x plus 1, then the sum of whose square are, let two consecutive positive integers are x and x plus 1, then the sum of whose square are। देखो क्वेश्चन में हमें बोला है कि जो सम है उनके स्क्वायर का वो 365 है। तो पहले तो इन नंबरों को स्क्वायर करेंगे, मींस एक्स स्क्वायर और एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, फिर इनको सम करेंगे, सम मींस प्लस साइन, और ये इज इक्वल टू है 365 के। तो अब देखो यहां पर ना x प्लस वन में a प्लस बी की होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगेगी, a square plus two a b plus b square, ठीक है। तो यहां पर हो जाएगा x square plus x square plus two into x into one, तो ये हो जाएगा two into x into one two x, तो यहाँ पे राइट करेंगे टू एक्स।
plus one square, तो वन स्क्वायर वन ही होगा, is equal to three sixty five. X square plus x square ये हो जाएगा two x square plus two x plus one, ये प्लस में है इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा three sixty five is equal to zero. तो ये हो जाएगा two x square plus two x, एक कम हो जाएगा तो ये आ जाएगा थ्री सिक्सटी फोर, बड़ा नंबर माइनस का है तो यहाँ पर आ जाएगा minus three sixty four is equal to zero. इन सभी में से टू को कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा, यहाँ से टू निकलेगा एक्स स्क्वायर बचेगा, यहाँ से टू निकलेगा एक्स बचेगा, और यहाँ से टू वन जा टू, टू एट जा सिक्सटीन, टू टू जा फोर। तो ये हमारा Quadratic इक्वेशन बनेगा। क्या बनेगा? X square plus x minus one eighty two is equal to zero. अब हम इसको फैक्टोराइज करेंगे तो फैक्टोराइज करने के लिए सबसे पहले वन एटी टू का फैक्टर फाइंड करने पड़ेंगे। टू नाइन जा एटीन, टू वन जा टू, सेवन थर्टीन जा नाइन्टी वन, और थर्टीन वन जा थर्टीन। तो एक तो बनेगा हमारे पास सेवन टू जा फोर्टीन, एक बनेगा थर्टीन, तो फोर्टीन इंटू थर्टीन करेंगे तो कितना हो जाएगा वन एटी टू हो जाएगा, और फोर्टीन माइनस थर्टीन करेंगे तो कितना हो जाएगा वन। अब वन की जरूरत कहाँ पर है, देखो यहाँ पर जो ये बी एक्स है तो यहाँ पर एक्स के साथ कुछ भी नहीं है, लेकिन वन होता है, क्या होता है वन होता है, वो लिखने की जरूरत नहीं होती है। तो ये हम रखेंगे यहाँ पर बी के प्लेस पर, तो क्या हो जाएगा x square plus fourteen minus thirteen into x minus one eighty two is equal to zero. तो आगे क्या होगा वो देखो, x square plus fourteen x minus thirteen x minus one eighty two is equal to zero. यहाँ से देखो एक्स कॉमन कर लेंगे तो ये हो जाएगा एक्स प्लस फोर्टीन, यहाँ से माइनस थर्टीन कॉमन कर लेंगे तो ये हो जाएगा x plus fourteen is equal to zero. तो x plus one, x plus one same same है, कॉमन हो जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा एक्स और यहाँ पर बचेगा minus thirteen is equal to zero. ये दोनों का प्रोडक्ट जीरो के इक्वल है, तो x plus fourteen is equal to zero, x is equal to minus fourteen, x minus thirteen is equal to zero, तो एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा प्लस थर्टीन। <clears throat> तो माइनस वाली वैल्यू हम लेते नहीं हैं, प्लस वाली वैल्यू लेंगे तो x यानी कि जो हमारा एक नंबर है वो थर्टीन हो जाएगा और दूसरा नंबर कितना हो जाएगा फोर्टीन। साइकिल निकालना एक मिनट, दस Two consecutive positive integer are 13 and 14। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो video को पॉज करके राइट डाउन कर सकते हो या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।